नमस्कार, Bharat Express MP में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सुमित झा। मध्य प्रदेश में 3 दिसंबर को चुनाव के नतीजे घोषित किए जाएंगे। मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन ने कहा कि स्ट्रांग रूम पूरी तरह सुरक्षित है। मध्य प्रदेश में 3 दिसंबर को चुनावी नतीजे आएंगे, इसे लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। वहीं इस बीच मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन ने आश्वस्त किया है कि स्ट्रांग रूम पूरी तरह सुरक्षित है और सभी स्ट्रांग रूम पर सेंट्रल फोर्स की व्यवस्था है। अनुपम राजन ने जानकारी देते हुए बताया कि इस बार 80 साल से अधिक और दिव्यांग मतदाताओं के लिए घर से मतदान करवाया गया था। 80 वर्ष से अधिक उम्र के लोग जिन्होंने घर से मतदान किया, उनकी संख्या इक्यावन हजार दो सौ उनसठ है।
मतगणना के बारे में जिसके लिए आज आपसे चर्चा के लिए हम लोग आए हैं और ये बात कर रहे हैं। मतगणना तीन तारीख को है। ये बावन जिला मुख्यालयों पे मतगणना होगी। मतगणना के सभी इंतजाम पुख्ता तरीके से तैयार कर लिए गए हैं। सभी 230 विधानसभा क्षेत्रों में भारत निर्वाचन आयोग द्वारा नियुक्त प्रेक्षक वहां पहुंच गए हैं। उनकी देख रेख में ये मतगणना तीन तारीख को होगी। स्ट्रांग रूम पूर्णतः सुरक्षित हैं। सभी स्ट्रांग रूम पे सेंट्रल फोर्सेस की व्यवस्था है। मैंने खुद लगभग दस जिलों का दौरा करके इसको देखा है। आ, कहीं पे बीएसएफ है, कहीं पे आईटीबीपी है, कहीं पे सीआरपीएफ है, कहीं सीआईएसएफ है। तो स्ट्रांग रूम पूरी तरह से उनकी सुरक्षा के अंतर्गत हैं, राउंड the clock. सभी जगहों पे बाहर में स्ट्रांग रूम के बाहर एक स्क्रीन लगी हुई है और वहाँ पे उस स्क्रीन पे सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से लाइव फीड उनको मिल रहा है, वो लोग देख पा रहे हैं। जो राजनीतिक दल हैं उनके प्रतिनिधि भी वहाँ बैठे हुए हैं। मुझे मैंने जहाँ जहाँ गया उनसे भी चर्चा की और सभी लोग व्यवस्थाओं से संतुष्ट हैं।
जिन दिव्यांग मतदाताओं ने घर से मतदान किया उनकी संख्या बारह हजार तिरानवे है। जो अति आवश्यक सेवाओं के लोग थे उनमें से 1113 लोगों ने होम वोटिंग का लाभ लिया, जिसमें फायर, मेडिकल आदि को शामिल किया गया था। राजन ने आगे बताया कि जो सरकारी कर्मचारी थे जिन्होंने पोस्टल बैलेट से मतदान किया उनकी संख्या तीन लाख चार हजार छह सौ तेईस है। वहीं ऐसे कर्मचारी जिन्होंने ईडीसी के जरिए मतदान किया उनकी संख्या इक्कीस हजार एक सौ संतानवे है। इस तरह बत्तीस हजार पांच सौ से ज्यादा सरकारी कर्मचारियों ने पोस्टल बैलेट के जरिए मतदान किया है। बता दें कि मध्य प्रदेश की 230 विधानसभा सीटों पर 17 नवंबर को मतदान किया गया। वहीं अब 3 दिसंबर को चुनावी नतीजे सामने आएंगे। इससे पहले एग्जिट पोल में कुछ कुछ तस्वीर सामने आई है, लेकिन असल नतीजे रविवार को घोषित होंगे। मध्य प्रदेश में एग्जिट पोल के मुताबिक इस बार प्रदेश से कांग्रेस सत्ता के शिखर तक पहुंच सकती है, वहीं शिवराज सरकार की विदाई हो सकती है। एग्जिट पोल के आंकड़ों के मुताबिक एमपी की 230 सीटों की बात करें तो 113 में से एक सौ सैंतीस, एक सौ तेरह से एक सौ सैंतीस सीटें कांग्रेस के खाते में आ सकती हैं, जबकि 88 से 112 सीटें बीजेपी को मिल सकती हैं। वहीं 2 से 8 सीटें अन्य को हासिल हो सकती हैं। वहीं वोट शेयर की बात करें तो एग्जिट पोल के आंकड़ों के मुताबिक इस बार मध्य प्रदेश में बीजेपी का वोट शेयर बयालीस फीसदी जबकि कांग्रेस का वोट शेयर चौवालीस फीसदी मिल सकता है।
वहीं अन्य का वोट शेयर चौदह प्रतिशत रह सकता है। अगर ये आंकड़े नतीजों में तब्दील हुए तो इस बार मध्य प्रदेश में सत्ता परिवर्तन हो सकता है। मध्य प्रदेश की और भी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए Bharat Express MP के साथ। नमस्कार।